हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। दोस्तों आज हम बनाएंगे हलवाई स्टाइल आलू गोभी की सब्ज़ी, और वो भी कुकर में। पाँच मिनट में आपकी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। और इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हम लहसुन प्याज का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, तो बिना प्याज लहसुन के हम ये सब्ज़ी बनाएंगे, वो भी बिल्कुल हलवाई स्टाइल, और फटाफट बन जाएगी। आपको कढ़ाई में इसे बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो दोस्तों हलवाई स्टाइल आलू गोभी की सब्ज़ी कुकर में बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़े वाला कुकर ले लेना। तो मेरा कुकर पाँच लीटर का है। सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप आपको यही करना है कि कुकर बड़ा लेना है। उसके बाद तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल देना। सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। उसके बाद आधा चम्मच जीरा डाल देना। जब जीरा अच्छे से चटक जाए तब दो मीडियम साइज़ के टमाटर और एक हरी मिर्ची को लंबा काट के डाल देना। साथ में हमने अदरक के लंबे लंबे टुकड़े भी डाले हैं, वह भी डाल देना। आलू गोभी में अदरक के लंबे लंबे टुकड़े बहुत अच्छे लगते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने आधा किलो गोभी को इस तरीके से काट कर लिया है, जैसा वीडियो में देख रहे हैं। देखिए इस तरीके की गोभी अगर आपको मिलती है तो वह लेना। इस तरीके की गोभी से क्या होता है ना कि जब आप उसे कुकर में बनाते हैं तो इसमें मसाले अंदर तक जाते हैं, जिससे स्वाद बहुत बढ़ जाता है। बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनती है। और आलू को इस तरीके से लंबे टुकड़ों में काट लेना। तो आलू गोभी की सब्ज़ी में कटिंग का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो आप अच्छे से और बिल्कुल इसी तरीके से कटिंग करना। फिर आधा चम्मच हल्दी डाल देना, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालना है और ये डाला है मैंने हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर। ज़रूर डालना है दोस्तों, तभी स्वाद अच्छा आता है। वन टीस्पून इसमें डालना गरम मसाला, वो भी इसी स्टेज पर, और नमक अपने स्वाद के हिसाब से डाल देना। जितने भी मसाले बताए हैं सारे डाल देना। गरम मसाले से सब्ज़ी का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और आमचूर पाउडर डालना बिल्कुल ना भूलना। इतने ही मसालों से सब्ज़ी बहुत बढ़िया बन जाती है। मसाले सारे डालने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर तब तक भूनना जब तक कि टमाटर नरम ना पड़ जाए। आप देख सकते हैं कि टमाटर जो है नरम पड़ते जा रहे हैं। जब टमाटर नरम पड़ जाए तब ये जो सब्जी है यह इसमें डाल देना। देखिए बिल्कुल ऐसी गोभी ही कट करके लेना है जैसा वीडियो में देख रहे हैं। आजकल ऐसी गोभी मार्केट में आ रही है। ये जो गोभी होती है ना, देसी गोभी ये होती है, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। अब सारी सब्जी को कुकर में डालने के बाद अच्छे से मिला देना। ये देखिए थोड़ा सा यहाँ पर आपको मसाला दिख रहा होगा, तो बस इतना सा मसाला दिखता है ना जब, तब थोड़ा सा ऑलमोस्ट एक से दो टेबल स्पून पानी इसमें डालना है। ज़्यादा पानी ना डालें, एक से दो टेबल स्पून ही पानी डाल देना बिल्कुल ऐसे। और फिर ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर एक सीटी लगानी है। दोस्तों एक ही सीटी लगाना, ज़्यादा सीटी लगाने से सब्जी जो है घुल जाएगी, फिर सब्जी हलवा स्टाइल नहीं बनेगी। तो बस ढक्कन लगाकर एक सीटी लगा देना। अब तो दोस्तों एक सीटी आ गई थी, हमने गैस बंद कर दिया है और जो स्टीम होती है ना कुकर की, आपको रिलीज़ नहीं करनी है, स्टीम बनी रहने दें और उसके बाद ढक्कन हटाकर देखिए। और देखो यहाँ पर थोड़ा पानी इसमें है तो आप कुकर को तिरछा करके देखना। बड़ा कुकर होने से सब्ज़ी को पकने में स्पेस मिलती है, छोटे कुकर में स्पेस नहीं होती है, जिसकी वजह से सब्ज़ी खुट जाती है। अब जब सब्ज़ी का पानी सूख जाए, आपको अगर लगता है कि पानी है तो फ्लेम हाई करके इसको दो मिनट के लिए पानी को सुखा लेना। और जो चम्मच आप देख रहे हैं ना मेरे हाथ में, बिल्कुल ऐसी चम्मच से चलाना। अगर आप गोल वाली चम्मच से चला देंगे तो सब्ज़ी घुल जाएगी और हलवे जैसी हो जाएगी। एकदम खिली खिली सब्ज़ी के लिए आपको सेम चम्मच का इस्तेमाल करना है और जब पानी सूख जाए तब धनिया डालकर अच्छे से मिला देना है। तो ज़्यादा प्रेशर से नहीं मिलाना है, हल्के हाथ से मिलाना। और ये देखिए दोस्तों गर्मा गर्म सब्ज़ी बनके तैयार है। अब आप गोभी को देखिए, बिल्कुल भी ऐसा लग रहा है आपको कि ये सब्ज़ी कुकर में बनी है। तो कुकर में बहुत आसानी से सारे टिप्स फॉलो करके आप एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.